हे गाइस वोकम बैक टो मैं चानल मा नेमीज खुशी एंड मैं आज आपको श्याय करूंगी कि आप घर में इजली केसे आमले का आचार बना सकते हैं यह बहुत ही इजी प्रोसेस है आपको सिर्फ चाहिए फ्रेस आमला एंड अभी चल रही ही उंटर सिजन तो आपको फ्रेस बाउल में थोड़ा सा पान लिजे और आमला डालके ग्यास में बॉयल कीजे आप देख सकते हैं यह अच्छे से बॉयल हो गया है आमला एंड इसकी कलर है जो काफी चेंच हो गई है तो आप अभी ग्यास को बंद कर लिजे के बाद हमें चाहिए एक प्लेट एंड आप दे करके आप सबकी एसे बीच निकाल लिजे बीच से एंड आपको काटना वगरा नहीं पड़ेगा आपको एसे निकालना है आप देख सकते हैं मैं सब आमला से उसका बीच निकाल ली हूँ अभी इसका जो सेकेंड प्रोसेस से हम लोग स्टार्ट करेंगे तो पूरी फीडिय देखिए आपके लिए हेल्फुल रहेगा मैं अभी ऑयल गरम कर रही हूँ तो ओयल जो है आप थोड़ा सा ज्यादा लिजेए ओयल ज्याधा डालने से आचार में आचार जो होता है ज्यादा दिन तक रहता है अच्छे से ओईल जो है वो गरम हो गई है तो अभी उसमें डालेंगे सौफ तो यहां पे मैं 2 टेबल स्पून सौफ डाली हूँ तो आप हमेशा आमला की कुवांटिटी को देखके ही इंग्रियंट लेजिए सौब जो है वो फ्राइ हो गई है अभी उसमें डालेंगे 1 टेबल स्पुन मेथी पाउडर तो मेथी दाना को लेके आप अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए उसके बाद मैं लोगी मॉस्टर पाउडर जो सोरी से किचन में उसको लीजिए अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए उसका जो पाउडर है टूटेबल स्पुन डालिए उसके बाद डालेंगे अधरत एंड हरी मिल्च की पेस्ट अद्रत और हरी मिल्च की पेश्ट डालने के बाद आप उसको अच्छे से फ्राई कीजिए फ्राई करने के बाद हम ऐसे ही आमला को डालेंगे और आमला को हम अच्छे से पकाएंगे जो कि हम जितने भी इंग्रियंट डाले हैं वो इंग्रियंट अच्छे से आमला में आप्जव हो आप्जव होने से ही उसका जो टेस्ट है आएगा अच्छे से तो आप इसे मिक्स कर लिजे अच्छे से आप देख रहे हैं यह धीरे धीरे पक रही है तो इसकी जो कलर है एंड थोड़ा सा तीखा पन लाने के लिए हम यहाँ पर डालेंगे चिली पाउडर तो आप मैं यहाँ पर टूटबल स्पून डाल रही हूं तो आप अपने अमला की क्वांटिटी को देख के चिली पाउडर डालें यहाँ पर मैं हल्दी भी डाली हूं तो यहाँ पर टूटबल स्पून हल्दी डाली हूं अभी मैं नमक डाल रही हूं तो आप टेस्ट के अनुसा नमक डाले आचार में इसमें भीनेगार भी आपको एक कप डालना है तो मैं इसके बाद ही डालोगी भीनेगार तो हम इसको अच्छे से पकने देंगे थोड़ी देर तक मीडियम फ्लेम में तो आप उसको अच्छे से मेक्स कर लीजिए एंड कुद्देर के लिए पक कंटेनर में इसको निकालने से पहले आप भीनेगा डाल लीजिए आप देख सकते हैं आमले। का जो आचार है, capacitance बन गया है। आप इसको ऐसे यह ताइट आइट कंटेनर में स्टोर कर कर रख सकते हैं इसको freeze में store कर सकते हैं अगर आपको जब भी खाना हो आप इसको थोड़ा सा धूप में रख ले एंड इसका जो टेस्ट है आपको टू थ्री डेस के बाद ही इसका टेस्ट आपको पता चलेगा इस्टन पता नहीं चलेगा एंड यह काफी अच्छा रेसिपी है इजी रेसिपी है आप घर में भी बनाएं और ट्राइ करें अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो कॉमेंट में जरूर लिखे कि यह रेसिपी आपको कैसी लगी ओके गाइस बैबाई